दोस्तों, PM Modi रशिया के दौरे पर गए थे और ये तस्वीरें तो आप सबने देखी ही होंगी। अब दोस्तों यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि PM Modi ने आपदा को अवसर बना दिया है। हुआ यूं दोस्तों, जो Sukhoi-30 फाइटर हमारे एयरक्राफ्ट हैं उसमें स्पेयर पार्ट्स की बहुत ज्यादा दिक्कत आ रही है, कमी आ रही है। होता क्या है दोस्तों, इस प्रकार के फाइटर जेट्स जब उड़ते हैं तो आपको मालूम है, जैसे गाड़ी चलती है तो गाड़ी चलने के कुछ दिन बाद उसको सर्विस करना होता है, कुछ पार्ट्स हटाने होते हैं, कुछ बदलने होते हैं, कुछ नए लगाने होते हैं, तो कुछ रिपेयर करने होते हैं। फाइटर जेट्स में दोस्तों ये समस्या और अधिक होती है, क्योंकि आप समझिए कोई इतना भारी जो एयरक्राफ्ट है वो हवा में उड़ रहा है, उस जी फोर्स पे ऑपरेट करता है और फिर किस तरीके से लैंड करता है, तो सोचिए कितना कुछ होता होगा। तो वो सारी चीजों के वजह से कंटिन्यूअसली स्पेयर पार्ट्स को रोटेट करते रहना पड़ता है, रिपेयर करते रहना होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे रशिया वो स्पेयर पार्ट्स सप्लाई नहीं कर पा रहा। कारण क्या है आप सभी जानते हैं, खैर उस पर हम चर्चा भी करेंगे। दोस्तों अब जब स्पेयर पार्ट्स नहीं आ पा रहे तो यहाँ पे PM Modi ने एक अलग ही मास्टर स्ट्रोक खेला है। क्या खेला है, आइए जरा न्यूज आप खुद देख लीजिए। आप देख सकते हैं दोस्तों, फाइनेंशियल एक्सप्रेस की यह खबर है, hal की स्ट्रेटेजिक मूव है जिसके द्वारा वो su-30 fighter jets को एक्सपोर्ट करेगा और उसके लिए रशिया तैयार हो चुका है कि वो जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग करेगा, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी करेगा, दोनों के लिए इन प्रिंसिपल वो रेडी है। आप देख सकते हैं कोई क्वेश्चन मार्क नहीं लगा है इस हेडलाइन के आगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल जुलाई 11, अभी थोड़ी देर पहले की ये खबर है। ये बता रहा है दोस्तों PM Modi ने स्पेयर पार्ट्स वाली जो किल्लत थी, ये जो आपदा थी, इसको अवसर में बदल दिया और कहा कि स्पेयर पार्ट्स तो अब भारत में ही बनेगा। क्या हुआ है, क्या ये डील है brahmos जैसा? आइए जरा आपको बताता हूं। सबसे पहले समझिए प्रॉब्लम क्या हो रहा है। देखिए, आईएफ के पास 250 Sukhoi-30 फाइटर्स हैं। इंडिया के पास स्पेयर पार्ट्स का एक उन्होंने डील भी कर रखा था रशिया के साथ, अभी नहीं 2017 से ही है। लेकिन दोस्तों रशिया यूक्रेन वॉर हो गया, तब से अगर आप देखें तो उन स्पेयर पार्ट्स का सप्लाई कम हो चुका है। हालांकि इंडिया काफी ज्यादा स्टॉकपाइल मेंटेन करता है इन स्पेयर पार्ट्स का, इसलिए सुखोई बिना किसी समस्या के कंटिन्यूअसली ऑपरेट कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं आप देखें अगर ये स्पेयर पार्ट्स अब अनलिमिटेड तो है नहीं, कुछ स्पेयर पार्ट्स आज भी ऐसे हैं जो रशिया से ही आते हैं, तो इस वजह से फ्यूचर में इनकी ऑपरेबिलिटी कम हो सकती है और इस वजह से समस्या हो रही है। देखिए वैसे भी क्या होता था, ये बढ़िया बिजनेस मॉडल था रशिया के लिए। उन्होंने हमें सुखोई दिया और जितनी बार स्पेयर पार्ट्स के लिए कहते थे हमसे ही लेना पड़ेगा और हमको उन्हीं से स्पेयर पार्ट्स लेना भी पड़ता था। अब दोस्तों जितनी बार वो सुखोई में स्पेयर पार्ट्स को रिपेयर करने की बात हम करते थे तो वो कहते थे कि ना जी रिपेयर नहीं होगा, नया लगा दो। अब रिपेयर करोगे तो केवल अगर सौ रुपए का सामान पच्चीस रुपए में रिपेयर हो जाता है, लेकिन वो कहते थे कि ना जी रिपेयर नहीं करेंगे, सौ का रुपए का सामान सौ रुपए में लगेगा। ऑब्वियसली यहाँ पे कोई सामान सौ रुपए का नहीं है, बहुत महंगा है। बस आपको एग्जाम्पल के लिए दे रहा हूं, क्योंकि उनका प्रॉफिट मार्जिन कम हो जाता है रिपेयर करने से, तो वो रिलक्टेंट भी रहते हैं, कहते हैं कि भाई न्यू आइटम आप डायरेक्टली लगा दो, कुछ वैसे ही जैसा हो सकता है आपके गाड़ी के, अगर आपकी गाड़ी है तो उसको भी जब आप गैराज लेके जाते हैं तो कुछ ऐसा ही होता होगा। तो अब दोस्तों समस्या क्या हो गई, ये बिजनेस मॉडल इतना बढ़िया चल रहा था कि रशिया इसको डिस्टर्ब कभी करना नहीं चाहता था, लेकिन फिर क्या हो गया, वॉर हो गया। अब दोस्तों उसी बीच में भारत भी एक सुपर सुखोई प्रोग्राम लेकर के आ गया। साठ हजार करोड़ रुपए की लागत से आप अगर देखें तो ये प्रोग्राम आया है, जिसके अंतर्गत कहा ये जितने भी पुराने रशियन सब सिस्टम है सबको निकालो, सब में भारतीय सब सिस्टम लगाओ, और इस तरीके से ये प्रोग्राम को अब अंजाम देना है टू फेजेस में। पहले फेज में अगर आप देखें तो एवियोनिक्स एंड रडार्स बदला जाएगा। सेकेंड फेज में अगर आप देखें तो फ्लाइट कंट्रोल सिस्टम जो है वो भी बदला जाएगा। और इसमें अगर आप देखें तो hal के साथ प्राइवेट सेक्टर भी कंधे से कंधा मिला के काम करेगा। हालांकि hal लीड इंटीग्रेटर रहने वाला है। इसमें कहा जा रहा है कि मॉडर्न AESA radar लगाया जाएगा सुखोई में, जो DRDO का उत्तम रडार है उसी को अपग्रेडेड वर्जन लगाया जाएगा। वैसे इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर कैपेबिलिटीज भी सुखोई की बढ़ाई जाएंगी, मॉडर्न वेपन सिस्टम भी इसमें इंटीग्रेट किया जाएगा, जैमिंग पॉड भी एडवांस्ड फॉर्म में लगाया जाएगा। तो इस तरीके से अगर आप देखें तो सुपर सुखोई प्रोग्राम भारत के सुखोई को काफी एडवांस्ड बना रहा है विद इंडियन कैपेबिलिटी। लेकिन इसमें जो इंजन है A L thirty one F P engine, उसको भी अपग्रेड करना है, रिपेयर करना है। अब यहां पर समस्या आ रही है कि इंजन कैसे अपग्रेड करें। कुछ कंपोनेंट्स तो हम कर ले रहे हैं, लेकिन काफी कंपोनेंट्स में रशिया की भी आवश्यकता है। दोस्तों पैरेलली रशिया को भी प्रॉब्लम हो रहा है। रशिया की बात अगर आप करें तो यहां पे वो जो कंपोनेंट्स हैं जो दुनिया को, आपको तो मालूम ही है रशिया का आर्म्स इंडस्ट्री दुनिया को वेपन्स बेचा है। अब आज जो भारत को प्रॉब्लम फेस किया कर रहा है भारत, सेम प्रॉब्लम रशिया के बाकी आर्म्स के जितने भी इंपोर्टर रहे होंगे वो भी फेस करते होंगे। दुनिया में 600 सुखोई 27 su 30 उड़ते हैं तो वो सभी सुखोई को स्पेयर पार्ट्स की प्रॉब्लम हो रही होगी। अब दोस्तों रशिया सप्लाई नहीं कर पा रहा है, कारण क्या है कि देखिए एक तो रशिया खुद वॉर में फंसा हुआ है, जिस वजह से ये सारे स्पेयर पार्ट्स शॉर्ट सप्लाई में है। उनके पास जो क्रिटिकल कंपोनेंट है उससे वो अपने वॉर के लिए चीजें बना रहा है, ना कि दुनिया को देने के लिए, क्योंकि वो खुद वॉर में उलझा हुआ है। दूसरी समस्या क्या है, रशिया की जितनी भी डिफेंस कंपनीज हैं ये सब सैंक्शन फेस कर रही हैं, क्योंकि ये यूक्रेन वॉर में कंट्रीब्यूट कर रही हैं, जिस वजह से ये कंपनीज जो इनपुट चाहिए सामान बनाने के लिए वो इंपोर्ट नहीं करवा पा रही हैं, जिस वजह से इंजन बनाना है या अन्य कोई स्पेयर पार्ट बनाना है तो वो सब वो नहीं बना पा रही है, तो इसलिए दुनिया को सप्लाई भी नहीं कर पा रही है। तो रशिया का जो बिजनेस चल रहा था बढ़िया कि सामान बेच दो फिर स्पेयर पार्ट से बढ़िया जीवन भर कमाते रहेंगे, वो बिजनेस भी हिट हो गया है। तो अब यहाँ पे रशिया भी समझ रहा है कि ये बिजनेस ज्यादा दिन नहीं चलेगा अगर हमने ऐसे ही कस्टमर सर्विस दिया तो, तो क्या किया जाए। तो रशिया भी यहाँ पे ढूंढ रहा है कि एक नया हब बनाया जाए जो कि सैंक्शन से दूर में कहीं रहे, सैंक्शंस का कोई इंपैक्ट ना हो और वो रशिया के आर्म्स इंडस्ट्री को भी मदद कर सके, और वो रशिया के लिए भारत है। दोस्तों इसमें क्या हुआ है आइए आपको बताता हूं। तो अब रशिया ने जब PM Modi जी गए तो उस वक्त ये क्लियर होता हुआ दिख रहा है कि रशिया ने कहा कि आपको ये जितने भी क्रिटिकल रॉ मटेरियल्स चाहिए, जो चीजें चाहिए, इनपुट चाहिए, स्पेयर पार्ट चाहिए, रशिया से इंडिया नहीं आएगा, तुम खुद इंडिया में बना लो। क्या नया हुआ है जरा सुनिए। हाल को, hal को अगर आप देखें तो उन्होंने, रशिया कह रहा है कि नए सुखोई फाइटर जेट्स आप अपनी नासिक फैसिलिटी में ही बनाइए। रशिया ने इन प्रिंसिपल अग्री कर लिया है, जिसके द्वारा वो कह रहा है कि इस प्रोडक्शन को हम मदद करेंगे। जो भी, वैसे भी इंडिया रशिया के बीच में तो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, तो इसको और आगे बढ़ाते हुए उन्होंने कहा जैसे कि, जैसे कि हम अपने कहीं ना कहीं आप अगर देखें तो brahmos मिसाइल को रशिया और इंडिया ने मिलके बनाया है, जॉइंट वेंचर है और इंडिया में बनता है, दुनिया को एक्सपोर्ट होता है, वही मॉडल लेके आएंगे। जो इंडिया में बन रहा है तो hal तो एक तरफ रहेगा ही, दूसरे तरफ वैसे ही रशियन भी जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर है वो hal के साथ जॉइंट मैन्युफैक्चर कहीं ना कहीं जॉइंट वेंचर बनाएगा, भारत में वो कंपनी डालेगा और वहीं से जो कि नासिक की फैसिलिटी है उसी को ओवरहॉल करेगा और वहीं से वो ये सारा का सारा एस यू थर्टीज बनाना शुरू कर देगा। और इसके लिए रशिया ने कहा कि हम टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी कर देंगे, जैसे कहीं ना कहीं हमने ऑलरेडी उसके लिए मिसाइल के लिए अपने किया ही, brahmos के लिए किया ही है। तो brahmos लाइक जॉइंट वेंचर बन रहा है। अब इसमें अगर आप देखें तो कुछ एक्सपोर्ट मार्केट्स भी हमको देखने होंगे। सबसे पहले जरा देखिए, दो प्रकार का एक्सपोर्ट मार्केट भारत के लिए खुल रहा है। पहला क्या हो रहा है, ब्रांड न्यू जेट्स। ये ब्रांड न्यू जेट्स अगर आप देखें तो नासिक फैसिलिटी में बनेंगे। वहां से अगर आप देखें तो वियतनाम, मलेशिया, इंडोनेशिया, अल्जीरिया, ये सब पोटेंशियल बायर्स हैं। तो उनके लिए इंडिया वो हब बन के उभरेगा जहां से ये made in India S U thirties जो कि भारत उड़ाता है तो S U thirty M K I है, तो वही वाला जो कि प्रोवन परफॉर्मेंस है, अपग्रेडेड है, वो वाला जेट्स हम वियतनाम, मलेशिया, इंडोनेशिया, अल्जीरिया को देंगे। दूसरी तरफ और एक मार्केट क्या है, जेट अपग्रेडेशन का। ऑलरेडी दोस्तों जेट जितना भी अगर फाइटर एयरक्राफ्ट है तो उसको टाइम के साथ वो ऑब्सोलीट हो जाता है, तो वैसा ना हो इसके लिए क्या करना होता है, उसे अपग्रेड करना होता है। तो जैसा मैंने बताया दुनिया में 600 S U twenty seven thirty type के एयरक्राफ्ट हैं। अब दुनिया भर में ये यूज हो रहे हैं तो जाहिर सी बात है इनको अपग्रेड भी तो करना होगा। तो इसके लिए इंडिया वो हब हो सकता है जहां पे हम ऑलरेडी अपना, आपको जैसा मैंने बताया सुपर सुखोई प्रोग्राम के अंतर्गत S U thirty M K I को ही अपग्रेड कर रहे हैं, तो यही वो हब हो सकता है जहां पे दुनिया भर के जो ऑलरेडी सुखोई के यूजर्स हैं S U twenty seven thirty, वो इंडिया आए और इंडिया में अपना ये जितना भी रिपेयर ओवरऑल का काम है, अपग्रेडेशन का काम है, वो सब भारत में आपको होता हुआ दिखेगा। अब दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं इससे हम रशिया की भी नीड को फुलफिल कर दे रहे हैं। वो भी अपनी जो ऑलरेडी उसका जो कस्टमर बेस है उसमें उसकी रिलायबिलिटी कम होती जा रही है, उसका मार्केट इरोड कर रहा है, बाकी के मैन्युफैक्चरर्स मेजरली चाइना कर दे रहा है। चाइना कह रहा है छोड़ो रशियन सामान मुझसे ले लो, मैं रिपेयर करवाऊंगा, मेंटेन करवाऊंगा, सब करवा दूंगा। अब यहां पे रशिया कह रहा है कि देखो मैं तो वॉर में उलझा हुआ हूं, मेरे यहां सैंक्शन का डर है, तो ऐसा करते हैं इंडिया के साथ मिलके जॉइंट वेंचर कर लेते हैं। और ये आज जो आप सुखोई के लिए देख रहे हैं, आप ये बाकी चीजों में भी होता हुआ देखेंगे। ऑलरेडी हमने देखा है किस प्रकार से एके सीरीज के राइफल्स भारत में बन रहे हैं टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ, तो इसी प्रकार से अब रशियन कहीं ना कहीं जो वेपन मैन्युफैक्चरर्स हैं वो भारत की ओर तेजी से आते हुए दिख रहे हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। लाइक जरूर कीजिएगा, Instagram Twitter पे फॉलो करें, kinjal अंडरस्कोर जीएस हमारा हैंडल है। इसके सिवा इस वीडियो को लाइक कर दें, bharat samvad सब्सक्राइब करें, बेल आइकन अवश्य दबाएं और एक वीडियो आ रहा होगा इसको अवश्य देखिएगा। वीडियो लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ, सबके साथ इसको साझा करना बिल्कुल भी ना भूलें।